Hello friends, I am Nisha, Nisha food crush में आप सबका स्वागत है। तो आज निशा की रसोई में बनाने जा रहे हैं makarSankrantispecialkhichdi, masalakhichdi, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी बनेगी। अगर आप एक बार मेरे तरीके से बनाएंगे तो ये मेरे घर का तरीका है, जैसे मैं अपने घर पे बनाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये नया चावल है और नए चावल की खिचड़ी खिचड़ी वाले दिन बहुत टेस्ट लगती है मकर संक्रांति के दिन। और यहाँ पे दाल ली है मैंने, हरी मूंग की दाल ली है, आप उड़द की उस दिन बनती है। और दो मुट्ठी मैंने चने की दाल और दो मुट्ठी अरहर की दाल ली है। तो आप सीधे चाहें तो उड़द की दाल की बनती है तो खिचड़ी, तो उड़द की दाल ले लीजिए एक कटोरी। तो मैंने दो कटोरी चावल लिया है तो मैंने उसी हिसाब से यहाँ पर डेढ़ कटोरी करीब दाल ली है। एक कटोरी मूंग की दाल है और दो दो मुट्ठी चना और अरहर की दाल है। तो हम तीनों चीज़ों को मिला के बनाएंगे और सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है, दाल को अच्छे से धुल दिया है। दस से पंद्रह मिनट पहले अगर आपके पास टाइम है तो दाल और चावल को अच्छे से धुल कर पानी में इस तरह से डिप कर दीजिए, जिससे कि चावल और दाल अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं और बहुत अच्छा कुक होता है। तो यहाँ पर देखिए लहसुन ले लिया एक गांठ, चार पांच हरी मिर्च, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, इसे हम कूट लेंगे। एक आलू बड़े साइज का था उसे कट कर लिया छोटे भाग में। एक कटोरी मटर, एक गाजर को कट कर लिया है और दो टमाटर और एक प्याज को कट कर लिया। अगर आप लहसुन और प्याज नहीं खाते या आपके उस दिन घर में नहीं बनता है, नहीं डाला जाता है, तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं। और इसको हमें कूट लेना है लहसुन मिर्च अदरक को। तो इस तरह से कूट के आप अगर नहीं लहसुन खाएंगे तो यहाँ पे अदरक और मिर्च को कूट लीजिएगा। कुकर में डाला तेल, तेल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। आप इसके जगह देसी घी भी ले सकते हैं। और जीरा डालेंगे, दो तेज पत्ते को टुकड़ों में करके डाल देंगे, अच्छे से तड़क जाने देंगे। उसके बाद हमने प्याज डाल दिया। प्याज नहीं खाते तो प्याज यहाँ पे छोड़ दीजिए, जीरा और तेज पत्ते का ही तड़का दीजिए। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लीजिए, मगर हमारे यहाँ खाई जाती है इसलिए हम यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे चार लौंग डाल दिए हैं। लौंग खिचड़ी में ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है खिचड़ी में और बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है। खुशबू बहुत अच्छी आएगी, जिससे लगेगा कि क्या खिचड़ी बनी है, मतलब स्वाद भी बहुत बेहतरीन हो जाता है। तो प्याज को दो मिनट भूनने के बाद मीडियम फ्लेम पे मैं लहसुन मिर्च और अदरक का जो पेस्ट था, करीब दो चम्मच करीब हुआ है, डेढ़ से दो चम्मच, उसे हम डाल देंगे और उसे भी भून लेंगे। भूनेंगे मतलब ज़्यादा देर नहीं भूनना है, बस हल्का कच्चापन निकल जाए। साथ ही साथ अदरक प्याज और ये सब चीज़ों के साथ ही हमें टमाटर आलू और गाजर मटर सब चीज़ों को डाल के दो मिनट बस भूनना है। और इसको ज़्यादा देर हमें नहीं भूनना है क्योंकि हमें यहाँ पे कोई सब्ज़ी नहीं बनानी है, हम खिचड़ी बनाएंगे और बहुत ही कम समय में बहुत ही टेस्टी खिचड़ी बन जाती है। खिचड़ी बनाना खिचड़ी वाले दिन, मकर संक्रांति वाले दिन ज़रूरी होता है। आप अपने बड़े बुजुर्ग से सुने होंगे कि खिचड़ी में जो चावल पड़ता है वो चंद्रमा जो ग्रह होते हैं, चंद्रमा का प्रतीक होता है और जो उर्द की दाल, मेन उस दिन उर्द की दाल दान दी जाती है, खिचड़ी बनती है तो वो होती है शनि देव का प्रतीक और सब्जियाँ हमारी बुध का प्रतीक होती है। तो उस दिन ग्रह का प्रतीक माना जाता है और सारे ग्रह आपस में इस राशि से उस राशि में जाते हैं, उसका कोई मीनिंग होगा तो उस वजह से यहाँ पे मकर संक्रांति वाले दिन खिचड़ी मनाई जाती है मतलब हर जगह जिसके यहाँ भी मनाया जाता है। तो यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, हल्दी डाल देंगे, मसाले ज़्यादा नहीं, आधा चम्मच यहाँ मैंने धनिया पाउडर डाला है और कोई मसाले नहीं पड़ेंगे क्योंकि हमें ये खिचड़ी बना रहे हैं, कोई भी वैसा मतलब तहरी नहीं बना रहे या फिर यहाँ पे हम पुलाव नहीं बना रहे जिससे कि हम मसालों का यूज़ करेंगे। तो आप धनिया पाउडर डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल दीजिएगा, स्वाद अच्छा आएगा और नहीं डालना चाहते तो छोड़ भी सकते हैं, सिर्फ हल्दी डालिएगा। अच्छे से सब्जी को मिक्स कर लिया है, हींग डालना ज़रूरी है, हींग डाल दीजिएगा एक पिंच और अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। तो दो मिनट देखिए हमारी सब्जियां भुन गई हैं। अब हम क्या करेंगे, जो दाल चावल भिगोए थे उसका पानी निकाल कर वो दाल चावल को डाल देंगे। तो बहुत से लोगों के यहाँ कोई भी दाल की खिचड़ी बन जाती है, बहुत से लोगों के यहाँ उड़द की दाल की बनती है। उड़द की दाल आ, मेन है कि दान दी भी दी जाती है उस दिन, उड़द की दाल का दान भी किया जाता है, चावल का दान किया जाता है। तो यहाँ पर मैं मूंग की दाल का बना रही हूँ और आ, उस दिन की जो खिचड़ी होगी यहाँ पे बस मूंग की दाल की जगह उड़द की दाल हो जाएगी, उड़द काली वाली उड़द की दाल हो जाएगी यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए बहुत टेस्टी सी खिचड़ी बनाएंगे। तो चावल और दाल को इस तरह से डाल लेंगे और आप मूंग उड़द की दाल में अरहर की जो दाल है और चने की दाल है वो भी डाल सकते हैं, एक एक दो दो मिट्टी, जिससे कि टेस्ट बढ़ जाता है। उड़द की दाल अलग अलग सी दिखेगी, मगर अगर अरहर की दाल डालेंगे तो खिचड़ी अच्छे से मिक्स हो जाती है। और नए चावल की खिचड़ी, नए चावल में जो होती है वो मिठास रहता है, इसलिए नए चावल की खिचड़ी बनाई जाती है। तो खिचड़ी के चावल अच्छे से दाल को मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे डालेंगे पानी। तो जैसे मैंने बताया दो कटोरी चावल है, एक कटोरी डेढ़ कटोरी दाल है। तो यहाँ पर हम करीब डालेंगे आठ से नौ कटोरी पानी। तो जितना कुकर के हिसाब से हम भी पानी डाल लेंगे, मतलब जो भी एक कटोरी का हमें तीन गुना पानी डालना है खिचड़ी के हिसाब से। खिचड़ी गीली अच्छी लगती है, बहुत से लोगों को सूखी अच्छी लगती है, तो अपने हिसाब से पानी डाल लीजिएगा। क्योंकि चावल को कुक कर लिया तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और कुकर में ये खिचड़ी में मतलब पानी कम पड़ जाएगा, इसलिए मैं ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं कर रही यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे तीन कटोरी के हिसाब से आठ कटोरी करीब पानी डाला है, आठ से सात कटोरी पानी डाला है। जो कटोरी से मैंने नाप किया था उसी से। तो ये ज़्यादा हमारी ना सूखी ना ज़्यादा गीली बनेगी, मीडियम खिचड़ी बनकर रेडी होगी। तो यहाँ देखिए सीटी भी दे दिया है, तो हमने यहाँ पे दो सीटी लगा ली है और हमारी शानदार खिचड़ी बनकर रेडी है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। आप चाहें तो ऊपर से हींग और जीरे का देसी घी से तड़का भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं तड़का नहीं लगा रही हूँ, बस इसी तरह से सर्व करूँगी और ऊपर से देसी घी डालेंगे। तो ये दाल खिचड़ी हमारी बहुत टेस्टी रेडी हो गई। आप देख सकते हैं बिल्कुल गीली गीली सी बनी है। तो बस ऐसी तैयार करनी थी। यहाँ पे डालेंगे हरा धनिया और इसे फटाफट सर्व कर लेंगे। तो सारा हरा धनिया मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पे देखिए इसे हमने सर्व कर लिया है। बहुत टेस्टी लजीज खिचड़ी बनी हुई है। आप किसी भी मरीज को भी दे सकते हैं, ऐसे भी बहुत से घर में सैटरडे में बनती है। तो यहाँ पे देखिए चटनी, अचार, गुड़ और बाजरे के लड्डू और पापड़ और देसी घी के साथ खिचड़ी सर्व की है। तो फ्रेंड्स ये रेसिपी पसंद आए, क्योंकि मकर संक्रांति में ऐसे ही सर्व की जाती है। आप दही भी साथ में ले सकते हो। हरी चटनी की भी रेसिपी मेरे चैनल पे है, बनाइए। और बाजरे के लड्डू की भी रेसिपी है, ज़रूर बनाइए। अचार की भी रेसिपी ज़रूर बनाइए खिचड़ी के साथ खाइए फ्रेंड्स। तो यहाँ पर मेरे चैनल पे ये सारी मतलब बिल्कुल खिचड़ी पे जैसी थाली परोसी जाती है ना, वैसे ही मैंने ये वहाँ पे बना के तैयार की है। तो ये देखिए सारी चीज़ें हैं जिसका सारा चीज़ें मेरे चैनल पे अपलोड है, कैसे बनानी है तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। और मूंगफली की पट्टी और गजक और तिल के लड्डू और लाई के लड्डू, जैसे मुरमुरे के लाई लड्डू है, सारे रेसिपी मेरे चैनल पे है। बाजरे के लड्डू, ड्राई फ्रूट्स के लड्डू हैं, आटा और सूजी के लड्डू हैं और अलसी के लड्डू हैं। बहुत सारे टेस्टी टेस्टी लड्डू मेरे चैनल पे हैं जो ठंडियों में खाए जाते हैं। तो ज़रूर बनाइए मकर संक्रांति पे, तो ज़रूर ट्राई कीजिए। तो रेसिपी अच्छे लगे फ्रेंड्स तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। फ्रेंड्स, फैमिली, सोशल मीडिया मेरे चैनल मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो ये खिचड़ी ज़रूर बना के देखिए, आप खिचड़ी के दीवाने हो जाओगे। इतनी स्वादिष्ट टेस्टी खिचड़ी है। आप सिर्फ खिचड़ी वाले दिन ही खिचड़ी नहीं बनाओगे, ये ऐसे भी आप फटाफट बनाकर खाना पसंद करोगे। कम टाइम में बहुत ही स्वादिष्ट खिचड़ी बनकर रेडी होती है। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। Thanks for watching this video. Bye bye friends.